जैसा कि आप लोग जानते होंगे कि BITSAT 2023 की आपकी Application Process स्टार्ट हो चुकी है और यहाँ पे अगर आपको जो है Application form किस तरीके से भरना है वो चीज समझ नहीं आ रही है तो हमने ऑलरेडी उस पर आपके लिए वीडियो बना दिया है जिसके अंदर लाइव आपको बताया है कि फॉर्म को कैसे फिल करना है। तो उसकी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, आप वहाँ से भी जाके उसे देख सकते हैं। अब इस बार हम डिस्कस करने वाले हैं एक ऐसा MAJOR चेंज जो कि आपके BITSAT 2023 के लिए नया है। तो ये चीज आपको फॉर्म फिलअप से पहले जो है पता होनी चाहिए। अब यहाँ पे जैसा कि आप लोग जानते होंगे कि BITSAT 2022 के टाइम पे आपका जो है पहली बार दो अटेम्प्ट का सिस्टम जो है इंट्रोड्यूस किया गया था, जिसकी वजह से स्टूडेंट्स में एक खुशी भी थी कि चलो अगर मान लो अटेम्प्ट वन किसी रीजन से बिगड़ भी जाता है तो अटेम्प्ट टू में वो एक अच्छा स्कोर ला पाएँगे। लेकिन यहाँ पे एक जो है आपके लिए अजीब सा रूल डाल दिया गया था कि अगर आप अटेम्प्ट वन के लिए जो है रजिस्टर नहीं करते हैं तो आप अटेम्प्ट टू भी नहीं दे पाएँगे। एंड कुछ स्टूडेंट्स को शायद ये रूल नहीं पता था, वो तो ये चीज सोच के चल रहे थे कि ठीक है अगर हमारी जो है अभी प्रिपरेशन उतनी अच्छी लेवल पे नहीं है अटेम्प्ट वन के लिए, हम सीधा जो है अटेम्प्ट टू देंगे, लेकिन इस रूल की वजह से वो अटेम्प्ट टू दे ही नहीं पाए थे। तो यहाँ पे बिट्स एडमिनिस्ट्रेशन ने एक बड़ा फैसला लिया है और इस रूल को जो है आपके लिए इस बार चेंज कर दिया है। तो यहाँ पे एफएक्यूज में क्लियरली ये चीज मेंशन्ड है, I did not apply for BITSAT 2023 session one, am I eligible to apply for session two during the application window mentioned in the brochure. तो यहाँ पे क्लियरली दिया हुआ है कि yes you are eligible to apply for the session two during the application window. तो बहुत ही अच्छी चीज आपके लिए की गई है और ब्रोशर में भी ये चीज गिवन है, तो आप जाके चेक कर सकते हो। अब ये जो Application विंडो आपका खुलेगा सेशन टू के लिए वो ट्वेंटी थर्ड मई से लेकर ट्वेल्थ जून तक खुलेगा, यानी कि जब आपका फर्स्ट अटेम्प्ट जो है कंप्लीट हो जाएगा, तो कोई भी आपको यहाँ पे दिक्कत नहीं जाएगी। अब यहाँ पे जो है स्टूडेंट्स को और भी कुछ डाउट्स थे सेशन, मल्टीपल सेशन से रिलेटेड कि यार आपके स्कोर को किस तरीके से कंसिडर किया जाएगा, तो वो चीज भी हम जो है देख लेते हैं। यहाँ पे मैं एक और चीज आपको बताना चाहूँगा कि हमारा जो BITSAT 2023 का Crash Course है जिसका नया बैच लॉन्च किया गया है वो स्टार्ट हो रहा है सिक्स फरवरी से। तो अगर आपने अभी तक इस कोर्स को चेक नहीं किया है तो यहाँ पे कोर्स से रिलेटेड सारी डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन एंड पिन कमेंट में मिल जाएगी। तो यहाँ पे वीडियो की लिंक है, उस वीडियो को अच्छे से देख लीजिए। ये कोर्स का जो स्ट्रक्चर है वो इस हिसाब से डिजाइन किया गया है कि आपके jeemains फर्स्ट अटेम्प्ट के पहले आप जो है पूरा उस कोर्स को कंप्लीट कर लो और एक अच्छा खासा टाइम आपको रिविजन एंड मॉक टेस्ट देने के लिए मिल जाए। तो जरूर से आपको इस कोर्स को जो है चेक करना चाहिए। अब यहाँ पे जो कि क्वेश्चंस, कॉमन क्वेश्चन स्टूडेंट्स में हमें देखने को मिल रहे थे कि जैसे कि I have applied for both the session of BITSAT 2023, I could not attend the session one of BITSAT 2023, will I be eligible to attend the session two? मतलब यार अगर आप जो है सेशन वन के लिए नहीं बैठते हो तो क्या आप सेशन टू के लिए जो है यहाँ पे बैठ पाओगे? तो बिल्कुल। अब जब उन्होंने ये रूल बना ही दिया है कि सेशन वन दिए बिना भी आप सेशन टू दे सकते हो, तो फिर तो यार ये कोई आपके लिए जो है सेंस ही नहीं बचता इसका, ठीक है।
और आपका जो है यहाँ पे सीधा सीधी सी बात ये हो जाएगी कि आपका स्कोर जो है सेशन टू का ही कंसिडर किया जाएगा फॉर द एडमिशन प्रोसेस। लेकिन एक चीज मैं आपको बोलना चाहूँगा कि यार मल्टीपल सेशन जब आपको मिल रहे हैं तो मल्टीपल सेशन का फायदा उठाओ ना, दोनों सेशन जो है आप भर दो। देखो सिर्फ थोड़ा आपका यहाँ पे फीस जरूर ज्यादा लगेगी, लेकिन अगर आप जो है एक बढ़िया इंस्टीट्यूट में एडमिशन चाहते हो तो यहाँ पे आप जो है इस चीज को आपको जरूर कंसिडर करना चाहिए कि दोनों सेशन आप करके आओ। सेशन वन से क्या है, एक्सपीरियंस मिल जाता है, कहीं ना कहीं जो आपकी गलतियाँ होती है पेपर के बारे में आपको पता चलता है कि स्पीड को किस हिसाब से मेंटेन रखना है, तो सेशन टू में आप और बेहतर करोगे, क्वेश्चन से और ज्यादा फेमिलियर हो जाओगे, तो ये जो है आपको बहुत ज्यादा हेल्पफुल रहेगा। और एक क्वेश्चन ये भी आता है स्टूडेंट्स के मन में कि अगर उन्होंने जो है सेशन वन के लिए अप्लाई किया लेकिन सेशन वन जो है वो किसी वजह से यहाँ पे अटेंड नहीं कर पाए, तो क्या वो सेशन टू के लिए जो है एलिजिबल रहेंगे? तो ये भी चीज बिल्कुल सही है यार, आप जो है एलिजिबल रहोगे, यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है ना। अब यहाँ पे एक और चीज मैं आपको बताना चाहूँगा कि जो स्टूडेंट्स को लग रहा है कि स्कोर को किस तरीके से कैलकुलेट किया जाएगा, कहीं एवरेज तो नहीं लिया जाएगा, क्योंकि पिछले कुछ वीडियो के कमेंट्स में हमने ये देखा था, पर यहाँ पे एवरेज नहीं लिया जाएगा बल्कि आपका बेस्ट आउट ऑफ टू रहेगा। तो जिस भी अटेम्प्ट में आप बेहतर स्कोर करते हो वो स्कोर को आपको यहाँ लिया जाएगा और फिर जब फाइनल कट ऑफ की लिस्ट बनेगी उस हिसाब से आपके इटरेशन में उस स्कोर के बेसिस पे आपको ब्रांच जो है वो अलॉट की जाएगी। एक बार फाइनली मैं सारे पॉइंट्स को यहाँ पे आपके लिए कंक्लूड कर देता हूँ ताकि कोई भी कंफ्यूजन नहीं बचे। तो यहाँ पे पहला पॉइंट आप क्लियरली देख लीजिए कि स्टूडेंट के पास ऑप्शन है कि वो दो बार के लिए जो है डायरेक्ट मतलब फॉर्म भर सकता है, ठीक है ना, आपके दो अटेम्प्ट्स के लिए, या फिर जो है आप फर्स्ट एप्लीकेशन के बाद भी फॉर्म भर सकते हो सेकंड अटेम्प्ट के लिए। तो यहाँ पे जो है आपके दो ऑप्शन है, या तो सेशन वन के लिए अप्लाई कर दो, सेशन टू के लिए अप्लाई करो, या फिर दोनों के लिए जो है आप अप्लाई करो। और जो स्टूडेंट्स यहाँ पे सेशन वन के लिए मान लो अप्लाई या फिर अपीयर नहीं होते हैं तो भी वो सेशन टू के लिए अप्लाई अपीयर हो पाएँगे। तो यही जो है हमारा MAJOR चेंज था इस बार। और एप्लीकेशन विंडो आपका जो है रीओपन होगा immediately for session two after the first date of session one of BITSAT. तो वो चीज हम देख चुके हैं। यहाँ पे ट्वेंटी सेकंड मई तक आपका जो है खत्म होगा अटेम्प्ट वन, एंड ट्वेंटी थर्ड मई से आपका स्टार्ट हो जाएगा सेशन टू का रजिस्ट्रेशन। तो सारे पॉइंट्स यहाँ मेरे हिसाब से क्लियर हो गए हैं, बट एडवाइस वही रहेगी कि दोनों सेशन दे के आओ, इस चीज को जो है प्रॉपर तरीके से यूटिलाइज करो और BITSAT में एक अच्छा खासा स्कोर आप लेके आओ। चलिए तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए take care and good bye.